हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। Google और Amazon दोनों मिलकर गवर्नमेंट ऑफ Israel के लिए एक प्रोजेक्ट के ऊपर काम कर रहे हैं, जिस प्रोजेक्ट का नाम है Nimbus. लेकिन वहीं दूसरी तरफ वैसे एम्प्लॉयज़ जो Amazon और Google में काम करते हैं वो इस प्रोजेक्ट के खिलाफ प्रोटेस्ट कर रहे हैं और एज अ रिजल्ट Amazon और Google दोनों को बहुत सारे वैसे एम्प्लॉयज़ को जॉब से हटाना पड़ा जो इस प्रोजेक्ट के खिलाफ प्रोटेस्ट कर रहे थे। अब यहाँ पे दिमाग में बहुत सारे सवाल आ सकते हैं कि आखिर में ऐसा क्या हुआ कि Amazon और Google के जो एम्प्लॉयज़ है वो इस स्पेसिफिक प्रोजेक्ट के खिलाफ है और प्रोटेस्ट कर रहे हैं, जहां पे वो अपनी नौकरी को भी दांव पे लगाने को तैयार हैं, और किस तरीके से ये Nimbus प्रोजेक्ट कनेक्टेड है गवर्नमेंट ऑफ Israel के साथ में। इन्हीं सब सवालों के हम जवाब जानेंगे इस वीडियो में। सबसे पहले कुछ जनरल बातों का ध्यान रखना बेहद जरूरी है हमारे लिए। नॉर्मली क्या होता है कि हमारे पास जितनी अधिक जानकारी होती है अपने दुश्मन के बारे में, चांसेस काफी हाई होता है कि हमारा जो पकड़ रहे अपने दुश्मन के ऊपर वो उतना ही अधिक रहे, क्योंकि हमारे पास सफिशिएंट डेटा होता है और उस डेटा का इस्तेमाल करके हम अपने दुश्मन का जो बिहेवियर है उसे एनालाइज कर सकें। और नॉर्मली हम लोग काफी बार सुनते हैं कि यूएस चाइना के ऊपर या चाइना यूएस के ऊपर जासूसी करता है और करवाता है। इसके पीछे का जो वजह होता है वो यही होता है कि किसी भी तरीके से जो इन्फॉर्मेशन है उसका एक्सेस किया जाए। तो कहने का मतलब है कि आपके पास जितना अधिक जानकारी रहेगा आप उतना ही कमांडिंग पोजीशन में रहेंगे। समय के साथ जैसे ही चीजें बदलती है वैसे ही जानकारी को इकट्ठा करने और स्टोर करने का जो तौर तरीका होता है वो वैसे ही बदलता है। नॉर्मली जब हमारे फोन के स्टोरेज भर जाता है तो हम एडिशनल मेमोरी कार्ड अपने फोन में लगाते हैं, या नॉर्मली हम Google से हम कुछ स्टोरेज परचेस करते हैं तो उस स्टोरेज परचेस करने के लिए हमें कुछ पे करना पड़ता है। लमसम यही कुछ एग्जाम्पल होता है क्लाउड कंप्यूटिंग का, जहां पे आप अपने इंफॉर्मेशन जानकारी को स्टोर करते हो और बदले में आप पे करते हैं, और जब भी आपको उस स्टोरेज का इस्तेमाल करना होता है तो आप उस स्टोरेज को इस्तेमाल कर सकते हैं। तो कुछ इसी तरीके से क्लाउड कंप्यूटिंग इंफ्रास्ट्रक्चर को बिल्ड किया जा रहा है Israel के अंदर, और इस प्रोजेक्ट में Google और Amazon दोनों कोलैबोरेटिव तरीके से काम कर रहे हैं। और जो मालूम पड़ा है उसके हिसाब से इस पूरे प्रोजेक्ट का जो कीमत है वो 1.2 बिलियन के आसपास जा रहा। यहाँ पे एक चीज जो हमें एज एन इंडियन ध्यान देने की बात है वो ये है कि ये जो क्लाउड कंप्यूटिंग इंफ्रास्ट्रक्चर बन रहा, या तो यूं कह ले कि जो डेटा स्टोरेज फैसिलिटी बन रहा वो Israel के अंदर बन रहा। तो कहने का मतलब है कि सरकार के पास फुल कंट्रोल रहेगा कि आपके देश का जो इंफॉर्मेशन है, डेटा है, उसके जो सोल अथॉरिटी है, मालिक है, वो आप ही रहेंगे। तो एज एन इंडियन हमें ये सवाल पूछना चाहिए कि जो भी हम सोशल मीडिया का इस्तेमाल करते हैं या अलग-अलग पेमेंट एप्लीकेशन का इस्तेमाल करते हैं तो इन सब चीज़ों का जो डेटाबेस है वो कहाँ पे है, और अगर वो भारत में नहीं है तो वो भारत में क्यों नहीं है, और इसके लिए हमारे सरकार क्या स्टेप्स उठा रहे हैं। किसी भी सोसाइटी या देश में अलग-अलग आइडियोलॉजी के लोग मिलते हैं, कोई किसी चीज को सपोर्ट करेंगे, कोई किसी चीज को अपोज करेंगे, और दोनों के पास अपने-अपने तर्क होते हैं। तो वैसे सभी लोग जो इस प्रोजेक्ट के खिलाफ है उनका एक जो सिंगल मोस्ट कंसर्न है वो ये है कि जिस तरीके से गवर्नमेंट ऑफ Israel गजा में और वेस्ट बैंक में वहां के लोगों के ऊपर बॉम्बिंग कर रहे हैं और उनका जो जमीन है उनको छीना जा रहा, तो मोर और लेस इसी चीज को मुद्दा बना के वो सारे लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं जो Amazon और Google के लिए काम करते हैं। और उसके बाद बहुत सारे ऐसे ग्रुप्स हैं जो व्हाट्सएप पे हैं, टेलीग्राम पे हैं या अलग अलग सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे है। तो वैसे सभी लोग जिनको लगता है कि जो Israel गजा में कर रहा वो गलत है, मोर और लेस वो सभी लोग इस प्रोजेक्ट के खिलाफ हैं। सबसे पहले हम जानेंगे कि आखिर में Project Nimbus है क्या, और उसके बाद हम जानेंगे कि वैसे सभी लोग जो इस प्रोजेक्ट के खिलाफ में हैं उनके पास क्या ऐसा तर्क है कि उनके हिसाब से ये जो प्रोजेक्ट है इसे कंप्लीट तरीके से बैन कर देना चाहिए। सो, जैसा कि मैंने बताया, ये एक डेटा स्टोरेज फैसिलिटी बनाया जा रहा है Israel के अंदर, जिसमें Amazon और Google का कोलैबोरेशन है। वहीं पे जो पब्लिक डोमेन में इंफॉर्मेशन है उसके हिसाब से जितने भी जो गवर्नमेंट ऑफिसेस या ministries हैं उन सभी के लिए Google और Amazon काम करेंगे। और जैसा कि मैंने बताया कि कोई भी देश ये नहीं चाहता है कि उसके देश का जो डेटा रहे वो उसके देश से बाहर में स्टोर हो। जैसे ही उस देश का डेटा कहीं बाहर स्टोर होगा तो उसके ऊपर आपका कमांड नहीं होगा। तो इस प्रोजेक्ट में खास करके ध्यान रखा गया है कि जितने भी जो डेटा स्टोरेज होंगे वो खुद Israel के अंदर होंगे, लेकिन पब्लिक डोमेन में ऐसे बहुत सारे इंफॉर्मेशन निकल के आए हैं जिसके तहत ये मालूम पड़ता है कि Amazon और Google दोनों मिलके जो पैलेस्टीन के लोग रह रहे हैं, यानी कि वेस्ट बैंक और गजा में, उनके ऊपर जो सर्विलांस है वो काफी हाई कर देंगे। कहने का मतलब है क्योंकि Google और Amazon दोनों आज के डेट में in terms of artificial intelligence काफी आगे हैं। तो जैसा कि नॉर्मली हम मूवीज में देखते हैं या इनफैक्ट हमारे स्मार्टफोन में भी आ गया है कि हम फेस रिकॉग्निशन से फोन को लॉक या अनलॉक करते हैं या अपने थंब इंप्रेशन से हम चीजों को लॉक या अनलॉक करते हैं। तो इस प्रोजेक्ट के बारे में ये कहा जा रहा है कि ये प्रोजेक्ट डेटा स्टोरेज फैसिलिटी कम है और Google और Amazon दोनों मिलके गवर्नमेंट ऑफ Israel को वो फैसिलिटीज प्रोवाइड कर रहे हैं जिसके तहत वैसे सभी लोगों को डोमिनेट किया जाएगा जो गजा और वेस्ट बैंक में रह रहे हैं। जो कंसर्न रेज किया जा रहा है वो यही है कि आने वाले कुछ सालों में पैलेस्टीनियंस के ऊपर सर्विलांस बढ़ेगा और उनके ऊपर जो क्रैकडाउन होगा वो भी काफी बढ़ेगा। एक न्यूज पोर्टल है जिसका नाम the intercept है। 2022 में इन्वेस्टिगेशन के दौरान ये मालूम पड़ता है कि बहुत सारे सीक्रेट डील साइन हुए हैं गवर्नमेंट ऑफ Israel और साथ में Google और Amazon के साथ में, जहां पे ये कहा जा रहा है कि Google अपने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के मदद से गवर्नमेंट ऑफ Israel को facial detection, automated image categorization जैसे फैसिलिटीज देगा। तो कहने का मतलब है कि आने वाले कुछ दिनों में जो इजरायली मिलिट्री है उनके लिए लोगों को आइडेंटिफाई करना और उनके जो बॉडी लैंग्वेज है उसको एनालाइज करना या उनके जो इमोशनल बिहेवियर रहेंगे उसको भी एनालाइज करना काफी आसान हो जाएगा। तो कहने का मतलब है कि अगर आप Israel को सपोर्ट करते हैं तो ये सारे न्यूज आपको पढ़ के काफी अच्छे लगेंगे, जहां पे आपको ये मालूम पड़ेगा कि जो गवर्नमेंट ऑफ Israel है वो अपने आप को और भी इन्हेंस कर रहे हैं और कहीं ना कहीं उनके हिसाब से जो जो दुश्मन है यानी कि पैलेस्टीनियंस, उनके ऊपर उनका, उनका कंट्रोल काफ़ी मजबूत रहेगा। लेकिन वहीं दूसरी तरफ अगर आप इस चीज़ को बहुत ही न्यूट्रल पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे तो जब भी टेक्नोलॉजी इतना एडवांस होता है तो चांसेस ये भी होता है कि कहीं ऐसा ना हो कि वो आपके खिलाफ भी इस्तेमाल किया जा सके। कहने का मतलब है कि ये एग्जैक्टली कहा नहीं जा सकता है कि कब टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल सही कारणों से होगा और कब गलत कारणों से होगा। तो इससे संबंधित बहुत सारे ऐसे इन्फॉर्मेशन है जिसको पढ़ के ये लगता है कि कहीं ऐसा ना हो कि ह्यूमन राइट जो वायलेशंस है वो बढ़ जाए। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफ़ी चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, good bye.